नमस्कार जय हिंद दोस्तों, इस वक्त राजस्थान से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। आपको बता देना चाहते हैं कोरोना लॉकडाउन से जुड़ी सबसे बड़ी खबर है। अशोक गहलोत का बहुत ही बड़ा फैसला इस वक्त ले लिया गया है। अगर आप राजस्थान से और खबर देखना चाहते हैं, तमाम बड़ी खबरें देखना चाहते हैं राजस्थान की कोरोना से जुड़ी हुई, लॉकडाउन से जुड़ी हुई, तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि कोरोना इस वक्त पूरा देश में तांडव मचा रहा है और राजस्थान में भी हालात जो है दोस्तों बद से बदतर हो चुके हैं। एक तरफ ऑक्सीजन की कमी है, बेड की कमी है, लगातार जो है रोजाना राजस्थान में हज़ारों मरीज आ रहे हैं, काफ़ी लोगों की जो है जाने जा रही है। ऐसे में दोस्तों राजस्थान सरकार ने काफ़ी बड़ा फैसला लिया है। जी हाँ दोस्तों, तमाम बड़ी खबरें, दस बड़ी खबरें आपको बताने वाले हैं कि किस किस ज़िले में जो है कहाँ कहाँ पर सख्ती रहेगी, किस किस जगह लॉकडाउन जो है दोस्तों और बढ़ाया जा सकता है, क्या बड़ी खबर निकल कर आ रही है, स्कूलों से जुड़ी क्या बड़ी खबर है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि गरीबों के लिए क्या ऐलान किए गए हैं, साथ ही दोस्तों और कौन सी कौन सी योजनाएं निकल कर आ रही है, तो तमाम बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में बताएंगे। अंत तक बने रहें, सबसे बड़ी खबर भी बताएंगे, स्कूलों से जुड़ी हुई तमाम बड़ी खबर बताएंगे, कैसे फीस जो है देनी होगी, अगर लॉकडाउन में स्कूलें बंद थी तो फीस लेगी ये स्कूलें या नहीं लेगी, तमाम बड़ी खबरें हैं। तो चलिए चलते पहली बड़ी खबर पर। न्यायालय ने राजस्थान के छत्तीस हज़ार निजी स्कूलों को छात्रों से पंद्रह प्रतिशत कम शुल्क वसूलने को कहा। उच्चतम न्यायालय ने सोमवार को राजस्थान से छत्तीस हज़ार गैर सहायता प्राप्त निजी स्कूलों को सोमवार को निर्देश दिया कि शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए छात्रों से सालाना पंद्रह प्रतिशत कम फीस वसूल करे। जी हाँ दोस्तों, उच्चतम न्यायालय ने सोमवार को राजस्थान के छत्तीस हज़ार गैर सहायता प्राप्त निजी स्कूलों को सोमवार को निर्देश दिया कि वह शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए छात्रों को सालाना पंद्रह प्रतिशत कम फीस वसूल करे। इसने स्पष्ट किया कि फीस का भुगतान न होने पर किसी भी छात्र को वर्चुअल या भौतिक रूप से कक्षा में शामिल होने से न रोका जाए और न ही उसका परिणाम रोका जाए। शीर्ष अदालत ने राजस्थान उच्च न्यायालय के आदेश को बरकरार रखा, जिसमें राजस्थान विद्यालय शुल्क नियम कानून दो हज़ार सोलह और स्कूलों में फीस तय करने से संबंधित कानूनों के तहत बनाए गए नियम की वैधता को दी गई चुनौती को खारिज कर दिया था। न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर और न्यायमूर्ति दिनेश माहेश्वरी की पीठ ने एक सौ अट्ठाईस पन्नों के अपने फैसले में स्पष्ट किया है कि शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए छात्रों या अभिभावकों द्वारा शुल्क का भुगतान छह बराबर किस्तों में किया जाएगा। तो ये भी दोस्तों बड़ी खबर आ रही है इस वक्त की। दूसरी बड़ी खबर आपको बता देना चाहते हैं, इस वक्त जयपुर में आने जाने पर लगा पूर्ण प्रतिबंध, जिला प्रशासन नहीं जारी करेगा किसी भी तरह का पास। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी अपडेट आ रही है, आपको बता दें जिला कलेक्टर अंतर से नेहरा बोले, न जिले में किसी को आने की परमिशन है न किसी को जाने की, अगर किसी को कोई इमरजेंसी है तो सार्वजनिक परिवहन का इस्तेमाल करे। जी हाँ दोस्तों, जयपुर में कोरोना महामारी लगातार बढ़ने से लोगों की मौत की आगोश में ले रही है। लगातार मौतों के बढ़ते आंकड़ों के बावजूद आम जनता की लापरवाही जारी है। इसे देखते हुए जिला प्रशासन ने सख्ती और बढ़ा दी है और अब जिले में दूसरे जिले से प्रवेश को अवैध करार दे दिया है। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी अपडेट है। अगर आप बाहर से जयपुर जाना चाहते हैं तो आप नहीं जा पाएंगे और जयपुर में रहते हैं और बाहर जाना चाहते हैं तो भी नहीं जा पाएंगे।
तो ये दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है, आपको बता देना चाहते हैं जिस वजह से कोरोना जो फैल रहा है वो जयपुर प्रशासन ने बड़ा अपडेट लिया है। आइए चलते हैं दोस्तों दूसरी बड़ी खबर पर। आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों राजस्थान में कोरोना के सत्रह हज़ार दो सौ छियानवे नए मामले, एक सौ चौपन की मौत, ग्यारह सौ ग्यारह हज़ार नौ सौ उनचास संक्रमित हुए रिकवर। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान से इस वक्त बड़ी खबर आ रही है। प्रदेश में बढ़ते कोविड संक्रमण के कम होने की सोमवार को कुछ उम्मीद बंदी। रविवार की तुलना में सोमवार और मंगलवार को एक हज़ार दो मामलों की गिरावट के साथ सत्रह हज़ार दो सौ छियानवे मामले सामने आए हैं। जयपुर जिले में भी तेजी से आंकड़ा गिरा है और आठ सौ इकहत्तर की गिरावट के साथ प्रदेश में सर्वाधिक पैंतीस पिचासी नए संक्रमित मिले हैं। प्रदेश में मौतों का आंकड़ा भी अभी चिंताजनक बना हुआ है। अब एक सौ चौपन मौतें दर्ज हुई है। इस दौरान ग्यारह ग्यारह हज़ार नौ सौ उनचास संक्रमित रिकवर हुए हैं। विशेषज्ञों के अनुसार गिरावट का यह ट्रेंड बना रहता है तो प्रदेश के लिए सुखद संकेत होगा। इससे एक्टिव केस में कमी आएगी। इससे आने वाले दिनों में अस्पतालों पर से संक्रमित का दबाव भी कम होगा। एक और बड़ी अपडेट आ रही है राजस्थान।